वेरी वेरी गुड आफ्टरनून बच्चों। ये FIGURE_OF_SPEECH का सेक्शन लेकर के मैं प्रेजेंट हूँ और ये इसलिए है क्योंकि आपके टेट, सुपर टेट या बहुत सारे एग्जाम्स में FIGURE_OF_SPEECH से संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और बहुत सारे अनगिनत बच्चे ऐसे हैं जो FIGURE_OF_SPEECH को लेकर के कंफ्यूजन में रहते हैं। तो ये मेरी खुद की बनाई गई शीट है जिसके थ्रू मैं चाहूँगा आपका ये कंफ्यूजन दूर किया जा सके। ये FIGURE_OF_SPEECH देख रहे होंगे आप यहाँ पे, और अगर कोई पूछे FIGURE_OF_SPEECH क्या होता है तो आप कह सकते हैं a FIGURE_OF_SPEECH is an ornamental use of words, यानी शब्दों का जो अलंकारिक प्रयोग होता है वही FIGURE_OF_SPEECH होता है। आपको मैंने एक एग्जाम्पल दिया है कि जिस प्रकार आभूषण स्त्री की शोभा बढ़ाते हैं उसी प्रकार भाषा में सरलता, नवीनता, मधुरता और सौंदर्य बढ़ाने के लिए अलंकार का हम यानी FIGURE_OF_SPEECH का प्रयोग करते हैं। यानी एक FIGURE_OF_SPEECH क्या करता है, भाषा की सुंदरता को, उसकी सरलता को, नवीनता को, मधुरता को क्या कर देता है, बढ़ा देता है। समझ में आ गया होगा एक FIGURE_OF_SPEECH क्या होता है, ठीक है। चलें इसी को इंग्लिश में हम एक और डेफिनेशन के थ्रू समझ सकते हैं कि a FIGURE_OF_SPEECH is a word और फ्रेज, यानी यह एक ऐसा शब्द या वाक्यांश होता है that possesses a separate meaning from its literal definition, यानी इसकी जो एक, अ, शाब्दिक परिभाषा होती है उससे कहीं न कहीं इसका सेपरेट मीनिंग होता है। क्या होता है बच्चों, इसका एक सेपरेट मीनिंग होता है जो जब हम अलंकार का प्रयोग करते हैं, यानी एक शब्द या वाक्यांश जिसका अर्थ उसके शाब्दिक अर्थ से अलग होता है वही क्या कहलाता है, अलंकार कहलाता है। ये शीट मैं आपको pdf के रूप में अपलोड कर दूँगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे telegram चैनल पे मिल जाएगा, तो वहाँ जाके आप आराम से इसे तैयार कर सकते हैं। यहाँ देखिए मैंने कुछ एग्जांपल्स दिए आपको। He wears a black coat, इसका शाब्दिक अर्थ क्या है बच्चों, इसका शाब्दिक अर्थ है वह काली कोट पहनता है, लेकिन इसका अलंकारिक अर्थ क्या होगा, इसका अलंकारिक अर्थ है कि वह एक वकील है, यानी वह एक वकील है, अलग है ना, वह काली कोट पहनता से है। लेकिन जब हम कहते हैं he wears a black coat, तो हमने इसका मतलब क्या लिया कि वह एक काली कोट पहनता है, ये एक शाब्दिक अर्थ हो गया, लेकिन इसका अलंकारिक अर्थ हो गया कि वह एक वकील है, ठीक है। इसी को हम FIGURE_OF_SPEECH कहते हैं। यहां देखें दूसरा एग्जाम्पल मैंने दिया आपको, he is living in a desert, इसका शाब्दिक अर्थ क्या है, शाब्दिक अर्थ है वह रेगिस्तान में रह रहा है, लेकिन इसका अलंकारिक अर्थ क्या है कि वह कष्ट का जीवन जी रहा है। यानी एक अलंकार जो है वो कहने का जो तरीका होता है उस तरीके को क्या कर देता है, बदल देता है और एक नवीनता ले आता है, सौंदर्य ले आता है।
कोई पूछे एक FIGURE_OF_SPEECH कितने प्रकार का होता है, तो आपके कोर्स में, टेट सुपर टेट के कोर्स में जनरली हमें जो इंटरमीडिएट के लेवल पे पढ़ना होता है वही है आपके, यानी एक सिमिली होता है, एक मेटाफर होता है, एक पर्सनिफिकेशन होता है, एक एपोस्ट्रोफी होता है, एक ऑक्सीमोरन होता है, एक हाइपरबोली होता है और एक ओनोमेटोपोइया होता है। ये सात प्रकार के FIGURE_OF_SPEECH हमें तैयार करने हैं। तो पहला हमारा FIGURE_OF_SPEECH है सिमिली, जिसे हम उपमा अलंकार कहते हैं। कहते हैं in this FIGURE_OF_SPEECH we make a comparison between two objects of different kinds which have at least one point in common. ध्यान रखिएगा, which have at least one point in common. We use as or like to make comparison. यानी इसकी पहचान क्या है कि हम एज या लाइक के द्वारा कंपैरिजन करते हैं, जिससे हम पहचान सकते हैं कि वो सिमिले है। यानी इस अलंकार में हम दो भिन्न भिन्न प्रकार की वस्तुओं के बीच तुलना करते हैं जिनमें कम से कम एक गुण क्या हो, समान हो। और इसकी पहचान क्या है बच्चों, एज या लाइक के द्वारा हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं। ध्यान आ जाएगा, एज और लाइक के प्रयोग के द्वारा कंपैरिजन अगर किया गया है तो कौन सा FIGURE_OF_SPEECH होगा, सिमिले होगा। इतने सारे मैंने एग्जांपल्स दिए जो किसी भी किताब में एक साथ आपको नहीं मिलेगा। अगर आपको FIGURE_OF_SPEECH के सभी एग्जांपल्स देखने हैं ना, तो मेरे इस वीडियो में या pdf में आप इस सारे एग्जांपल्स तैयार करिए। ये असंभव मान के चलिए कि इनसे अलग generally TET super TET level पे इनसे अलग कभी आपको कुछ दिया जा सकता है, लेकिन मेहनत करनी होगी बच्चों। यहाँ देखें, एक तो एग्जांपल्स मैं डिस्क्राइब कर दे रहा हूँ। Life is like a dream, यानी यहाँ लाइफ और ड्रीम का कंपैरिजन किया गया है, किसके द्वारा, लाइक के द्वारा, है ना। Life is like a dream, यानी जीवन जो है सपने की तरह है। This is like, like यहाँ कंपैरिजन कर रहा है और लाइफ अलग है, ड्रीम अलग है, तो ये क्या हो गया आपके सिमिले हो। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। The colour of his face is like that of coal. यहां भी देखिए उसके चेहरे के रंग की तुलना किससे की गई है, कोल से, यानी कोयले से की गई है। और, अ, कंपैरिजन करने वाला शब्द कौन सा है, लाइक। इसका मतलब यहां भी कौन सा FIGURE_OF_SPEECH है आपका, सिमिले है। एक और देख लेते हैं जिसमें एस का प्रयोग किया गया है। आई वॉन्डर्ड, ये विलियम वर्ड्सवर्थ की लाइन है, I wandered lonely as a cloud, यानी मेरी तुलना किससे की गई है, क्लाउड से की गई है, किसके द्वारा, एस के द्वारा। तो क्लियर हो गया होगा आपको कि जब भी एस या लाइक के द्वारा अगर हम एक कंपैरिजन करते हैं दो अलग-अलग चीजों के बीच में जिनमें एक गुण कम से कम समान हो, वो हमारा FIGURE_OF_SPEECH क्या होता है, सिमिले होता है। सारे एग्जाम्पल्स आप pdf में पढ़िएगा, तैयार करिएगा, हर हाल में आपको आपके एग्जाम में मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ एक मैंने नोट्स आपको दिया है कि ध्यान रखें कि यदि एक ही जाति की दो वस्तुओं या व्यक्तियों के बीच तुलना की गई हो तो वह सिमिले नहीं होता है, वो केवल क्या होता है, एक कंपैरिजन होता है। जैसे हमने कहा she is as gentle as her sister, यहाँ एज के द्वारा कंपैरिजन है लेकिन शी की तुलना हर सिस्टर से है। ये तो दोनों एक ही जात, एक ही वर्ग के लोग हैं ना, तो इनके बीच कंपैरिजन करेंगे तो वो आपका सिमिली नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट आपका देखते हैं, दूसरा हमारा है मेटाफर FIGURE_OF_SPEECH, है ना। मेटाफर क्या होता है? In this FIGURE_OF_SPEECH we make comparison between two different, यहाँ भी दो अलग-अलग चीजों के बीच में कंपैरिजन है और आइडियाज या भावों के बीच कंपैरिजन है। In it the things compared, यानी इसमें जो चीजें हम कंपेयर करते हैं are treated as one and the same, उन्हें एक मान लिया जाता है। और सबसे बड़ी चीज है we do not use as और like in this FIGURE_OF_SPEECH, इसमें हम एज या लाइक का प्रयोग नहीं करते हैं। ये कंपैरिजन यहाँ भी है बच्चों, लेकिन यहाँ एज और लाइक के द्वारा कंपैरिजन न करके दोनों को एक मान लिया जाता है। हिंदी में हम कैसे समझ सकते हैं? रूपक अलंकार में एक प्रकार की छिपी हुई सिमिली, ठीक है, सिमिली की तरह इसमें यह पता नहीं चलता है कि एक वस्तु दूसरी वस्तु की तरह है, यानी यहाँ तरह नहीं है, परंतु यह पता चलता है कि दोनों वस्तुएँ क्या हैं, एक ही हैं। यानी सिमिली में क्या होगा, हम एज अ लाइक के द्वारा उन्हें अलग-अलग दिखाएँगे, एक दूसरे की तरह दिखाएँगे। लेकिन मेटाफर में क्या हो जाएगा, वो एक दूसरे की तरह नहीं होंगे, बल्कि दोनों मिलकर क्या हो जाएँगे, एक हो जाएँगे। ठीक है, एग्जाम्पल्स देखते हैं, इससे और बेहतर कर सकते हैं। He is the lion of this city. सोचेगा अगर यही वाक्य होता he is like a lion of the city, तो लाइक तो सिमिली बना देता और ये दोनों अलग-अलग हो जाते। लेकिन यहाँ पे क्या है आपका, ही को क्या मान लिया गया, लायन मान लिया गया। ही को क्या मान लिया गया, लायन, यानी दोनों मिलकर के क्या बन गए, एक। तो ये मेटाफर। एक और देखें, जैसा आज की क्लास में मैंने भी बताया था, life is a dream. Common sense लीजिए, अगर हम कहते हैं life is like a dream तो जीवन सपने की तरह होता, तो क्या हो जाता, सिमिली होता। लेकिन यहाँ हमने लाइफ is a dream कह दिया, अर्थात लाइफ को ही हमने क्या मान लिया, ड्रीम मान लिया, तो ये मेटाफर हो गया। एक और देख लेते हैं, revenge is a kind of wild justice. अगर हम कहते हैं revenge is like a wild justice, तब क्या हो जाता आपका, ये, ये सिमिली हो जाता। लेकिन हमने रिवेंज को ही क्या मान लिया, वाइल्ड जस्टिस मान लिया, यानी ये मेटाफर हो। सारे एग्जाम्पल्स देखिएगा, काम आएँगे आपके, ठीक है। यानी सिमिली वो होता है जिसमें एज या लाइक के द्वारा हम अलग-अलग चीजों का कंपैरिजन करते हैं, और मेटाफर वो होता है जिसमें हम कंपैरिजन तो करते हैं लेकिन एज या लाइक नहीं लगाते हैं और दोनों को मिलाकर के एक मान लेते हैं, ठीक है। दोनों क्लियर हुआ होगा थोड़ा बहुत बच्चों, नहीं होगा तो फिर से देखिएगा, pdf देखिएगा, वीडियो देखिएगा। इस समय जी जान लगा दीजिए तैयार करने के लिए, ताकि एक एक नंबर जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो इधर उधर ना हो पाए, ठीक है। चलिए तीसरा है पर्सनिफिकेशन, मानवीकरण अलंकार हम कहते हैं। In this FIGURE_OF_SPEECH लाइफलेस थिंग्स यानी जो निर्जीव चीजें हैं, डेड पर्सन्स जो मरे हुए लोग हैं, एंड आइडिया जो हमारे विचार होते हैं, हमारी भावनाएँ होती हैं, आर डिस्क्राइब, ये ध्यान रखिएगा, आर डिस्क्राइब, उनको वर्णन किया जाता है एज लिविंग बीइंग्स, किस रूप में? सजीव के रूप में। यानी कोई भी जो निर्जीव चीज है, जो मरे हुए लोग हैं या जो हमारे विचार होते हैं, भावनाएँ होते हैं, इनको हम सजीव के रूप में क्या करते हैं? वर्णन करते हैं। हिंदी में कैसे समझते हैं? इस अलंकार में निर्जीव वस्तुओं, अनुपस्थित लोगों यानी जो डेड हो चुके हैं, और भावों को सजीव मानकर वर्णन किया जाता है। बच्चों ध्यान रखिएगा, केवल वर्णन किया जाता है। जैसे experience is the best teacher, या एक्सपीरियंस का वर्ड, क्या एक्सपीरियंस हम देख सकते हैं बच्चों? नहीं ना, ये तो एक विचार है ना, एक अनुभव है हमारा। लेकिन एक्सपीरियंस को हम क्या मान रहे हैं? हम एक बेस्ट टीचर मान रहे हैं, यानी एक बेस्ट टीचर के रूप में हम उसका वर्णन कर रहे हैं, सजीव मान रहे हैं। ये एक्सपीरियंस तो भाव है ना, लेकिन भाव है, लेकिन हम टीचर मान रहे हैं, मीन सजीव बना दे रहे हैं। एक और देख लेते हैं, but patience to prevent that murmur soon replies. लेकिन जो ये जॉन मिल्टन के लाइंस हैं, आपको याद होगा कि जो धैर्य है उस बड़बड़ाहट को, शिकायत को रोकने के लिए तुरंत उत्तर देता है। भाई पेशेंस तो धैर्य है, हम देख नहीं सकते हैं, लेकिन वो हमें क्या दे रहा है? हमें वो उत्तर दे रहा है। तो जब एक भावना, एक भाव उत्तर दे रहा है, मीन्स वो सजीव हो गया, यानी पर्सनिफिकेशन हो गया। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, the flowers nodded, nod means होता है सहमति में सर हिलाना, यानी जो फूल थे, फ्लावर्स थे, वो नॉडेड, हिला, हिल रहे थे, मतलब वो अपनी रजामंदी दे रहे थे। तो रजामंदी कौन दे, दे, दे सकता है? जो सजीव होगा, यानी फ्लावर्स के द्वारा यहाँ पे पर्सनिफिकेशन किया गया। ठीक है, सब में देखेंगे बारह बारह पंद्रह पंद्रह एग्जाम्पल्स मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट हैं सब वो दिए हैं, जरूर तैयार कर लीजिएगा, सब देख करके आपका एक नंबर नहीं जाएगा। चौथे पे हम आ चुके हैं एपोस्ट्रॉफी, यानी संबोधन अलंकार होता है आपका ये। करें in this FIGURE_OF_SPEECH lifeless things, dead persons and ideas are addressed as living. अब यहां एक फर्क देखें, तीसरे पर्सनिफिकेशन में आर डिस्क्राइब्ड था यहां पे, है ना, उनको सजीव के रूप में हम क्या करते हैं, वर्णन करते हैं पर्सनिफिकेशन में। लेकिन एपोस्ट्रॉफी में क्या हो गया है, इनको लिविंग बीइंग्स के रूप में हम एड्रेस करते हैं, यानी क्या करते हैं, इन्हें हम संबोधित करते हैं। जैसे इस अलंकार में निर्जीव चीजों, मृत लोगों, अनुपस्थित लोगों या भावों को सजीवों की तरह संबोधित किया जाता है। यही शब्द जो है पर्सनिफिकेशन में वर्णन किया जाता है और यहाँ संबोधित किया जाता है। यानी पर्सनिफिकेशन है तो हम निर्जीव चीजों को सजीव मानकर उनके बारे में बात करते हैं, उनका वर्णन करते हैं। लेकिन एपोस्ट्रॉफी में हम वर्णन नहीं करते हैं, हम उन्हें संबोधित करते हैं, बुलाते हैं। जिसको एग्जाम्पल देखते हैं, O death, O death come soon.
अगर हम डेथ के बारे में वर्णन करते ना कि डेथ ये है, डेथ वो है, तो पर्सनिफिकेशन हो जाता। लेकिन यहाँ क्या है, हम क्या करें, ओ डेथ कम सून, ए मृत्यु जल्दी आओ। मृत्यु को क्या हमने देखा है? नहीं ना, और देखने के बाद देखने लायक नहीं रह जाएंगे हम, समझते होंगे। इसलिए यहाँ डेथ को हम क्या कर रहे हैं, बुला रहे हैं। एक भावना, एक भाव है जिसे हमने देखा नहीं, उसे हम बुला रहे हैं, ये एपोस्ट्रोफी है। Exult O shores and ring O bells, है ना, ये आपकी लाइनें हैं जिसमें कहा जा रहा है कि खुशियां मनाओ ए किनारे खड़े लोगों, एंड रिंग ओ बेल्स, और घंटियां बजाने वाले लोगों आप घंटियां बजाओ। ये क्या, यानी जो शोर्स हैं और जो बेल्स हैं इन्हें सजीव मानकर क्या कर रहे हैं, संबोधित कर रहे हैं, है ना। ये आपकी ओ कैप्टन my captain की, अ, वाल्ट विटमैन की लाइनें हैं, अगर आपको याद होगा, जो अमेरिकन पोएट थे वहां से ली गई हैं आप। फिर कह रहे हैं Milton thou art great. Milton क्या हो चुके हैं, डेड हो चुके हैं, लेकिन हम इनको बुला रहे हैं ना, मिल्टन दाउ आर्ट ग्रेट, यानी मिल्टन आप बहुत महान हो, यानी हम उनसे कह रहे हैं, संबोधित कर रहे हैं, ये हमारा क्या हो जाएगा, पर, अ, एपोस्ट्रॉफी हो जाएगा। इसकी एक पहचान है, क्या, इसमें जनरली ओ लगा होता है या एक्सक्लेमेटरी मार्क लगा होता है, तो इससे आप पहचान सकते हैं कि संबोधित किया जा रहा है और इस तरह आपका एपोस्ट्रॉफी हो जाएगा। बाकी सारे एग्जाम्पल्स भी जो पंद्रह पंद्रह के आसपास मैंने बंच में दिए हैं ना, जरूर तैयार करिएगा, सारे एग्जाम्पल्स देखिए काम आएंगे आपके, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है ऑक्सीमोरन। कौन सा? ऑक्सीमोरन। ये आपका है विरोधाभासी अलंकार। आप समझ सकते हैं नाम से कि in this FIGURE_OF_SPEECH we put two opposite words और आइडियाज टुगेदर इन the same thing, यानी एक ही वाक्य में हम दो विरोधी शब्दों को या दो विरोधी भावों को एक साथ रखते हैं। यानी इस अलंकार में एक ही वस्तु में दो परस्पर विरोधी गुणों को क्या किया जाता है, प्रदर्शित किया जाता है। जैसे कोई कहे, देखिए आपकी लाइनें हैं ना, आपकी पोएम थी वो character of a happy life, उसकी अंतिम लाइन थी अगर आपको याद हो, and having nothing he hath all. एक तरफ कह रहे हैं उसके पास कुछ भी नहीं है, तो दूसरी तरफ कह रहे हैं ही हैथ ऑल, उसके पास सब कुछ होता है, यानी ये अपोजिट आइडियाज है। It is an open secret, एक तरफ करें ये ओपन है, एक तरफ करें सीक्रेट है, ये अपोजिट आइडियाज है। Life is a bitter sweet, एक तरफ करें कि जीवन बिटर है और दूसरी तरफ करें स्वीट है, यानी ये अपोजिट आइडियाज है। तो इसीलिए ये क्या है, ऑक्सीमोरन। इसमें भी देखिए पंद्रह के आसपास एग्जाम्पल्स हैं, सारे एग्जाम्पल्स क्या करें आप तैयार करें, आपके काम आएंगे, ठीक है। यहां भी देखिए ये पंद्रह एग्जाम्पल्स मैंने आपको ऑक्सीमोरन में दिए हैं, जरूर सारे एग्जाम्पल्स तैयार करिएगा, एक एक देखिएगा, दिक्कत होगी मेरे से शेयर करिएगा।
सेकंड लास्ट है हाइपरबल, अतिशयोक्ति अलंकार होता है। In this FIGURE_OF_SPEECH we make an over statement, यानी हम एक अतिशय करते हैं, अतिशयोक्ति करते हैं टू इंक्रीज द इफेक्ट, ताकि प्रभाव को, वाक्य के प्रभाव को क्या किया जा सके, बढ़ाया जा सके। या in this FIGURE_OF_SPEECH things are shown as greater or less, better or worse than they really are, यानी जैसा वो वास्तव में वो चीजें हैं उनसे या तो हम ग्रेटर दिखाते हैं या लेस दिखाते हैं, या बेटर दिखाते हैं या वर्स दिखाते हैं, यानी उनकी वास्तविक स्थिति से हम बढ़ा चढ़ा के प्रस्तुत करते हैं, इसलिए हाइपरबोली हो जाता है। यानी इस अलंकार में वाक्य के प्रभाव को बढ़ाने के लिए किसी बात को वास्तविकता से कहीं बढ़ा चढ़ाकर या बहुत घटा करके क्या किया जाता है, प्रस्तुत किया जाता है। और ये एग्जाम्पल्स देखिए कितना बढ़िया है। All the perfumes of Arabia will not sweeten this little hand. आपको याद होगा ये मैकबेथ में, अ, व्हाट जो लेडी मैकबेथ है उसके द्वारा, यानी उसके ऊपर ये वाक्य बनाया गया है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि उसके हाथ हमेशा खून से सने हुए हैं। तो उसमें कहा गया कि all the perfumes of Arabia will not sweeten this little hand, यानी अरब में बना हुआ सारा जो इत्र है ना, वो भी उसके उन छोटे-छोटे हाथों को महका नहीं सकता, उनकी बदबू को दूर नहीं कर सकता है। आप समझ सकते हैं बच्चों, हम थोड़ा सा इत्र लगा लेते हैं तो हम ही नहीं, हमारे आसपास की चीजें महकने लगती हैं। तो पूरी अरब का इत्र अगर उन छोटे हाथों में लगा दिया जाए, डूब जाएगा पहले वो, महकना छोड़ दीजिए आप। यानी क्या है आपका ये हाइपरबोली, अतिशयोक्ति है। नेक्स्ट है Belinda smiled and the whole world was gay. Belinda मुस्कुराई और सारा संसार क्या हो गया, प्रसन्न हो गया। भाई कौन सी ऐसी मुस्कान है जो पूरा संसार देख लिया और खुश हो गया, ऐसी कोई स्माइल तो नहीं होती होगी ना। यानी यहाँ बेलिंडा के स्माइल को क्या किया गया, बहुत बढ़ा चढ़ा के हाइपरबोली के रूप में प्रस्तुत किया, इसे ओवर स्टेटमेंट कहते हैं। या बताया गया rivers of blood flowed into the battlefield. आप समझ सकते हैं एक आदमी के शरीर में साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखेंगे तो साढ़े चार लीटर के आसपास ब्लड होता है, जिसमें से ढाई लीटर ब्लड जो है वो बाहर निकल सकता है मरने के बाद अगर काट दिया जाए शरीर को तो। अब ढाई लीटर ब्लड एक आदमी के शरीर, भाई कितने लाख लोग मर जाएँगे एक साथ कि वहाँ खून की नदियाँ बहने लगेंगी। मीन्स क्या किया गया, इसे बढ़ा चढ़ा के कहा गया। तो जहाँ भी चीजें बढ़ा चढ़ा के कही जाए वहाँ पे क्या होता है आपका एक हाइपरबोली यानी अतिशयोक्ति अलंकार होता है। सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पे देखिए, बारह एग्जाम्पल्स मैंने इंपॉर्टेंट दिए हैं, जरूर तैयार करिएगा। और ये लास्ट है ओनोमेटोपोइया, जिसमें बताया गया कि in this FIGURE_OF_SPEECH the sound of a word suggest its meaning, यानी एक शब्द की जो ध्वनि है ना, उससे उस वाक्य का हम अर्थ निकाल लेते हैं। यही इस FIGURE_OF_SPEECH की खासियत होती है। यानी इस अलंकार में शब्द की आवाज से अर्थ का बोध होता है। साधारणतया भिन्न भिन्न जानवरों, पक्षियों या वस्तुओं की ध्वनि के लिए अंग्रेजी में भिन्न भिन्न शब्दों का प्रयोग किया जाता है और उन शब्दों को देखकर आप तय कर सकते हैं कि वो ओनोमेटोपोइया। जैसे यहाँ पे है I babble on the pebbles. Pebbles क्या होते हैं? कंकड़ होते हैं, ठीक है। बैबल क्या होता है? उनसे रगड़ खाना, यानी मैं उन पेबल्स पे, पत्थरों पे क्या करता हूँ? बैबल, कल कल करके बहता हूँ। पानी के वाक्य है ये, यानी वाटर के द्वारा कहा जा रहा है। यानी ये जो बैबल है क्या है? एक ध्वनि है। तो मैंने कहा जहां भी ध्वनि है वहां ओनोमेटोपोइया है। नेक्स्ट है I hear the humming of bees, यानी मैंने मधुमक्खियों की भनभनाहट की, उनकी भनभनाने की क्या सुनी? आवाज सुनी। ये हमिंग क्या है? उनकी साउंड है ना, ये क्या है आपका? onomatopoeia. The snake hisses in the bush, झाड़ी में जो सांप है वो क्या कर रहा है? फुफकार रहा है। ये हिस करना क्या है? उसका साउंड है। ये क्या है आपका? ओनोमेटोपोइया, ठीक है। तो जरूर से बच्चों ये तैयार कर लीजिएगा ताकि FIGURE_OF_SPEECH से संबंधित आपकी जो कमियां हैं वो दूर हो सकें। आशा ही नहीं, विश्वास है कि आपने थोड़े से समय में, चूंकि आपके पास समय भी कम है, तो थोड़े से समय में ही आपने सातों ऑफ, सातों FIGURE_OF_SPEECH जो है आप तैयार कर लेंगे आप। और इसका pdf अभी मैं अपलोड कर दे रहा हूं मेरे telegram चैनल पे, आप वहां लिंक मैं दे, शेयर कर दे रहा हूं, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां जा करके टेलीग्राम से आप इस pdf को क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। हमेशा खुश रहें, तैयार करते रहें ताकि आप अच्छे नंबर्स से क्वालिफाई कर सकते हैं। थैंक यू बच्चों।